जमशेदपुर में लगभग 500 दुर्गा पूजा पंडाल बनाए गए हैं, लेकिन फायर स्टेशन में सिर्फ छह गाड़ियां ही मौजूद हैं, जिसमें मात्र आठ जवान हैं। अब सवाल ये उठता है कि आखिर कैसे जमशेदपुर अग्निशमन सेवा इस छोटी सी टीम के भरोसे जमशेदपुर में दुर्गा पूजा की व्यवस्था करेगी। इसे लेकर ज्यादा जानकारी दे रहे हैं हमारे संवाददाता इंद्रजीत सिंह।
जमशेदपुर में दुर्गा पूजा लाइसेंसी लगभग 300 पंडालें बनती है और अनलाइसेंसी की बात कर ले तो लगभग 200, यानी कुल 500 दुर्गा पूजा पंडाल बनाई जाती है, जिसमें कई बड़े-बड़े पंडाल भी बनती है, जिसकी चर्चा प्रदेश भर में होती है। इन पंडालों में सुरक्षा के हम मापदंड को देख लें तो कई तरह की सुरक्षा वहाँ लगाई जाती है। इस बात कर लें हम फायर की, तो फायर की भी सुरक्षा से इसे लैस की जाती है। तो हम तैयारियों की बात कर रहे हैं दुर्गा पूजा की। हमारे साथ उरांव साहब हैं जो यहाँ के इंचार्ज भी हैं। सर, सबसे पहले तो आ, आप ये बताइए कि दुर्गा पूजा के लिए आप कितने तैयार हैं?
दुर्गा दुर्गा पूजा के लिए या किसी और घटना के लिए हम एनी टाइम तैयार रहते हैं।
जी सर।
हाँ। इसके लिए मेरा गाड़ी टू टंच रहता है, जब भी फ़ोन आए बस दो मिनट का मेरा टर्न आउट हो, उसके बाद गाड़ी निकल जाती है काम के लिए, फायर के लिए। हाँ बोलिए।
फोन आता है तो फिर क्या क्या करते हैं आप?
फ़ोन आता है दो मिनट मैसेज लिखते हैं तुरंत, मैसेज लिख के घंटी मारना है, उसके बाद घंटी लगते ही दो मिनट में हम लोग टर्न आउट हैं।
दुर्गा पूजा को लेकर के आ, सरकारी जिला प्रशासन की ओर से क्या कुछ आप लोग को चिट्ठी भी है?
हाँ, प्रशासन की तरफ से हम लोग पूरा साथी मुस्तैद रहने की सलाह मिल गया है, सुझाव दिए हैं बड़े साहब लोग। और खैर हम अपने से तो है ही, मेरा काम ही वही है, कहीं भी कुछ हो जाए अग्नि घटना या कोई चीज़ की घटना, फ़ोन मिलते ही हम लोग पहुंच जाते हैं।
हम जवानों के पास जाते हैं कि आप कितने तैयार हैं, दुर्गा पूजा का समय है, किस तरह से आपकी तैयारी है?
सर हम लोग रेडी हालत में रहते हैं ट्वेंटी फोर आवर।
कैसे रेडी होते हैं? घंटी बजता है तो क्या करते हैं?
जी घंटी बजता है दो मिनट में हम लोग टर्न आउट हो, हो जाते हैं।
वर्दी में नहीं है तो भी?
जी वर्दी में तो फोट रहना है।
अगर आपको मान लीजिए बुखार लगा है, डेंगू का समय है, वेदर ख़राब चल रहा है, तो ऐसे कंडीशन में आठ जवान ही आप लोग यहाँ पे हैं, तो कैसे काम करेंगे?
उसमें दूसरा जवान जाएंगे सर।
हाँ। आपको बुखार लगा रहेगा, आप नहीं जाएंगे?
ये नहीं तो मेरा सीख रहेगा।
ठीक रहेगा।
हाँ दूसरा दूसरा कोई जाएंगे।
अब कभी लगता है आपको कि और जवानों की यहाँ पे ज़रूरत है, चूँकि आठ जवान ही है, बहुत तकलीफ में, चूँकि एक ही लोग कितना काम करेगा, तो क्या महसूस करते हैं?
जी। इसमें करीब पचास आदमी चाहिए सर, पचास कर्मचारी।
क्यों नहीं होता है कर्मचारी का बहाली?
इसमें सरकार का ये सरकार का ये है।
दुर्भाग्य की बात है कि जमशेदपुर जैसे बड़े शहरों में इस तरह से जवानों की जो कमी है वो फायर की व्यवस्था में देखी जा रही है। मगर उस समय जब दुर्गा पूजा का समय हो और जमशेदपुर ही नहीं आसपास के क्षेत्र के लोग भी जमशेदपुर की दुर्गा पूजा का मेला का जब आनंद उठाने के लिए पहुंचते हैं तो जमशेदपुर की जो भीड़ है वो डबल हो जाती है। अपने सहयोगी नवीन प्रधान के साथ इंद्रजीत सिंह, Samachar Plus.